जब हम rajasthan की राजनीतिक स्थिति के बारे में बात करते हैं तो हमारे दिमाग में कई जाने मानी हस्तियां आ जाती हैं। Govind Singh Dotasra का नाम भी उन्हीं में से एक है। rajasthan के कांग्रेस अध्यक्ष Sachin pilot के बाद rajasthan के वर्तमान में वो ही कांग्रेस अध्यक्ष हैं। Govind Singh Dotasra को 2016 में rajasthan विधानसभा के सर्वश्रेष्ठ अध्यक्ष का अवार्ड भी मिल चुका है। Govind Singh Dotasra अपने बड़बोलेपन के कारण आए दिन विवादों में घिरे रहते हैं। कभी हमारे इतिहास पर टिप्पणी करते हैं तो कभी महिलाओं पर आपत्तिजनक टिप्पणी करके कई बार वो अपनी किरकिरी करा चुके हैं। सोशल मीडिया पर उनके आने के एक्टिव होने के कारण उनके वीडियोस भी इस तरह के वायरल होते रहते हैं। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे विवादों के किंग यानी कि Govind Singh Dotasra से जुड़े वो 10 बड़े विवाद जिनके कारण उनकी किरकिरी हुई। इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं चेतना शर्मा आपके साथ और आप देखना शुरू कर चुके हैं rajasthan samvad। Rajasthan सरकार में सबसे ज्यादा चर्चित रहे मंत्रियों में शिक्षा राज्य मंत्री Govind Singh Dotasra, जो कभी शिक्षा में अपने नवाचार के चलते तो कभी अपने फैसलों के चलते बड़े विवादित रहे हैं। प्रदेश में सरकार बदलने के बाद से स्कूली शिक्षा विभाग में विवादों और परिवर्तनों का दौर शुरू हो गया था। इसके अलावा पाठ्यक्रम में बदलाव जो उन्होंने किया, वीर सावरकर और जौहर के लेकर भी विवाद खड़ा हो गया था। डोटासरा ने सत्ता में आते ही स्कूली पाठ्यक्रम समीक्षा कमेटी गठित की, जिनमें सबसे अहम बदलाव वीर सावरकर के अंश में किया गया। उनका नाम अब विनायक दामोदर सावरकर रख दिया गया है। ये भी लिखा कि उन्होंने अंडमान की सेलुलर जेल से छूटने के लिए ब्रिटिश सरकार के सामने 4 बार दया याचिका लगाई थी। इसमें उन्होंने खुद को पुर्तगाल का पुत्र भी लिखा। इसके अलावा अंग्रेजी विषय की एक किताब से जौहर का चित्र हटाकर दुर्ग का चित्र लगाने पर भी विवाद उठ चुका है और इन सारे बदलावों का भाजपा और राजपूत समाज ने काफी विरोध किया था। इसके अलावा डोटासरा ने शिक्षा विभाग के कैलेंडर यानी कि उसमें भी शिविर में भी बदलाव किया था। उन्होंने 2012 से 13 का स्कूली कैलेंडर लागू किया और नए कैलेंडर के अनुसार स्कूल 24 जून से ही खोल दिए गए, जिसके चलते स्कूलों में योग दिवस का आयोजन नहीं हो सका था। इसका बहुत ज्यादा विरोध किया गया था। बाद में उन्होंने योग दिवस के दिन स्कूल 1 घंटे खोलने का निर्णय लिया था। साथ ही जो भी नजदीकी स्कूल हो वहां जाकर योग करने की छूट प्रदान करनी पड़ी थी। इसके अलावा rajasthan के शिक्षा मंत्री रहे Govind Singh Dotasra का नाता आरएएस चयन विवाद से भी जुड़ा हुआ है। जी हां, आरएएस में अपने रिश्तेदारों की भर्ती को लेकर यह विवाद बहुत तूल पकड़ गया था। डोटासरा के 3 रिश्तेदारों के आरएएस भर्ती परीक्षा के इंटरव्यू में 80% नंबर आने से हड़कंप मच गया था और इस विवाद ने बहुत ज्यादा हंगामा क्रिएट किया था और डोटासरा की बहुत किरकिरी भी हुई थी। ऐसे ही एक बार डोटासरा ने महाराणा प्रताप और अकबर पर ऐसी टिप्पणी की जिससे पूरा राजपूत समाज नाराज हो गया था और इस्तीफे की मांग उन्होंने कर डाली थी डोटासरा के। जी हां, करणी सेना ने डोटासरा के खिलाफ मोर्चा खोल दिया था।
पीसीसी चीफ डोटासरा ने महाराणा प्रताप और अकबर के संघर्ष को सत्ता के लिए संघर्ष बता दिया था, जिस पर करनी सेना ने और भाजपा ने उन्हें आड़े हाथों लिया था और उनसे इस्तीफे की मांग भी की थी। राजस्थान के प्रमुख और दिग्गज नेता होने के बावजूद भी गोविंद सिंह डोटासरा को लेकर प्रदेश के लोगों में वो जो इमेज बनी हुई है उनकी, वो है सिर्फ विवादों के किंग की। जी हाँ, राजस्थान प्रदेश के लाखों युवा लोग गोविंद सिंह डोटासरा को पसंद नहीं करते हैं और उनके इस नापसंद का कारण है उनके कट्टर बोल। समय समय पर इनके विवादित बोल इसी तरह की नाराजगी का मुख्य कारण बन जाते हैं। इसके अलावा स्टेज पर वो जो कट्टर भाषण देते हैं वो भी विवाद का मुख्य कारण बन चुका है। वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद आप कहीं मत जाइए क्योंकि अभी विवादों की लिस्ट बाकी है। बड़ी राजनीतिक पार्टी का टिकट चाहते हैं
और उस टिकट से जीतकर नेता बनने का भी इच्छा रखते हैं।
लेकिन प्रचार के लिए अभी भी वार त्योहार के पोस्टर बनाने का पुराना तरीका ही अपना रहे हैं।
राजनीतिक प्रचार के लिए पोस्टर हुआ पुराना, वीडियो इंटरव्यू का है जमाना।
राम मीडिया वर्क्स आपकी राजनीतिक प्रोफाइल को पावरफुल बनाने के लिए लाए हैं स्पेशल डिजिटल पैकेज,
जहां प्रदेश के लाखों सब्सक्राइबर्स वाले डिजिटल चैनल के रिपोर्टर, कैमरामैन लेंगे आपका इंटरव्यू।
और वो उन चैनल्स पर प्रसारित होगा जिन्हें पहले से लाखों लोग सब्सक्राइब किए हुए हैं और जिनके करोड़ों में व्यूज है।
तो छोड़िए पुराने तरीके, अपने इंटरव्यू, कैंपेन्स और इवेंट को कीजिए जमे जमाए चैनल्स के जरिए वायरल।
ज्यादा जानकारी के लिए नीचे दिए हुए लिंक पर क्लिक कीजिए। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। राजस्थान के शिक्षा मंत्री रहे जीएस डोटासरा ने महिलाओं को लेकर भी काफी विवादित टिप्पणियां की हैं। उन्होंने महिलाओं पर आपत्तिजनक टिप्पणी करते हुए एक बार कहा कि जिन स्कूलों में महिला स्टाफ होता है वहां पुरुष शिक्षकों को सेरेडॉन की गोली खानी पड़ती है। उन्होंने कहा कि महिला का स्टाफ जिस स्कूल में हो वहां पर वारे न्यारे हो जाते हैं। वहां कभी प्रिंसिपल सेरेडॉन टैबलेट लेगी तो कभी कोई दूसरी टीचर लेगी, कभी सीसीएल का झगड़ा होगा तो कभी लेट आने का झगड़ा होगा तो कभी जल्दी आने का। महिलाओं के लिए ऐसे बोल बोलने पर उन्हें महिला संगठनों द्वारा आड़े हाथों भी लिया गया था। इसके अलावा गोविंद सिंह डोटासरा के भाषण काफी चर्चित रहते हैं। एक बार उन्होंने शिक्षकों के लिए ये बोल बोले थे कि शिक्षकों को नाती का बाड़ा समझ रखा है क्या। गोविंद सिंह डोटासरा के द्वारा ये कहे गए शब्द विवाद का कारण बन गए थे। इनके इसी तरह के शब्दों को युवा लोगों द्वारा नकार दिया जाता है और इन्हें कंट्रोवर्सी शब्दों को लेकर प्रदेश लाखों युवाओं द्वारा विरोध भी किया गया, जिसमें खासकर शिक्षक इस विरोध में सम्मिलित थे क्योंकि ये बोल शिक्षकों के लिए बोले गए थे। इसके अलावा इनके भाषण में कुछ इस तरह के शब्द भी मिलते हैं जैसे कि बोर्ड एग्जाम रिजल्ट में सुधार शिक्षकों की वजह से नहीं आता, बल्कि निदेशक महोदय की बदौलत परीक्षा के परिणाम अच्छे आते हैं। इन शब्दों के बाद गोविंद सिंह डोटासरा को अपने ही द्वारा कही गई बात पर काफी हद तक सफाई देनी पड़ गई थी, क्योंकि शिक्षा को इन्होंने निशाना बनाया था खुद शिक्षा मंत्री होते हुए। ऐसा ही कुछ हाल कंट्रोवर्सी किंग गोविंद सिंह डोटासरा के शब्दों को लेकर हुआ था एक बार। इस तरह की कंट्रोवर्सी गोविंद सिंह डोटासरा के राजनीतिक जीवन में कोई बड़ी बात नहीं है।
राजनीति के कार्य के चलते कई बार उनसे युवा मिलने आया करते हैं और ये उनके साथ अपमानजनक व्यवहार कर डालते हैं, जो कि राजस्थान में हो भी रहा है। ये भी इनके प्रति विवाद का मुख्य कारण बना हुआ है। राजस्थान में इनके द्वारा कही गई हर छोटी बड़ी बात पर विवाद खड़ा हो जाता है। इसका एक मुख्य कारण ये है कि ये कांग्रेस के एक सक्रिय मंत्री हैं जो डिजिटली भी काफी सक्रिय रहते हैं। इसी वजह से विपक्ष की पैनी नजर इनकी छोटी बड़ी गलतियों पर बनी रहती है। और राजस्थान में इतने विवाद हो चुके हैं डोटासरा के बयानों को लेकर कि इन्हें इस्तीफा देना पड़ गया था। गोविंद सिंह डोटासरा ने 19 नवंबर 2021 को राज्य के शिक्षा मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया था। तो ये थी कंट्रोवर्सी किंग गोविंद सिंह डोटासरा के वो 10 बड़े विवाद जिनके कारण उनकी इमेज की किरकिरी हुई और उन्हें इस्तीफा तक देना पड़ गया था। आ, कैसा लगा आपको वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। और इसके अलावा अगर आपके जहन में है कोई नाम जिस पर हम वीडियो लेकर आ सकते हैं तो आप जरूर शेयर कीजिए। अगर वो सुझाव हमें पसंद आया तो उस पर हम वीडियो जरूर बनाएंगे। और इसी तरह देखते रहिए rajasthan samvad। नमस्कार। बड़ी राजनीतिक पार्टी का टिकट चाहते हैं
और उस टिकट से जीतकर नेता बनने का भी इच्छा रखते हैं,
लेकिन प्रचार के लिए अभी भी वार त्योहार के पोस्टर बनाने का पुराना तरीका ही अपना रहे हैं।
राजनीतिक प्रचार के लिए पोस्टर हुआ पुराना, वीडियो इंटरव्यू का है जमाना।
राम मीडिया वर्क्स आपकी राजनीतिक प्रोफाइल को पावरफुल बनाने के लिए लाए हैं स्पेशल डिजिटल पैकेज,
जहां प्रदेश के लाखों सब्सक्राइबर्स वाले डिजिटल चैनल के रिपोर्टर, कैमरामैन लेंगे आपका इंटरव्यू।
और वो उन चैनल्स पर प्रसारित होगा जिन्हें पहले से लाखों लोग सब्सक्राइब किए हुए हैं और जिनके करोड़ों में व्यूज है।
तो छोड़िए पुराने तरीके, अपने इंटरव्यू, कैंपेन्स और इवेंट को कीजिए जमे जमाए चैनल्स के जरिए वायरल।
ज्यादा जानकारी के लिए नीचे दिए हुए लिंक पर क्लिक कीजिए।